ओके, तो अब आज ये टॉपिक लेंगे हम rocket propulsion. और rocket propulsion में फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये देखेंगे कि जो rocket propulsion होता है वो किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, ठीक है। What is the principle behind the rocket propulsion. तो जो प्रिंसिपल है rocket propulsion के बिहाइंड वो प्रिंसिपल है मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ, ठीक है। या हम कह सकते हैं कि rocket propulsion, rocket propulsion, rocket propulsion is based on, based on momentum conservation law, ठीक है, मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ। अब मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ हमने काफी अच्छे से स्टडी किया हुआ है, है ना। लास्ट क्लास जो अपनी थी उसमें हमने मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ स्टडी किया हुआ है और काफी अच्छे से स्टडी किया हुआ है। मैं यहाँ बस थोड़ा सा आपको रिवाइज करा देता हूँ मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ होता है क्या है, स्टेटमेंट क्या होता है उसका। तो मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ या बात करें हम लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ की हम बात कर रहे हैं, तो लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ क्या आता है कि in the absence of external force, ठीक है। लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ हमें क्या कहता है कि in the absence of external force, यानी एक्सटर्नल फोर्स अगर जीरो हो, ई एक्स टी मतलब एक्सटर्नल, ठीक है। So in the absence of external force the total momentum of a system, isolated system remains conserve, यानी कि जो इनिशियल मोमेंटम होता है वो फाइनल मोमेंटम के बराबर होता है, ठीक है। इसे हम बोलते हैं मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ, ठीक है। स्टेटमेंट ऑलरेडी हमने स्टडी कर लिया है लास्ट क्लास में कि in the absence of external force the total momentum of isolated system remains conserve. Okay, so that is a momentum conservation law. और हम यहाँ पर कह रहे हैं कि जो rocket propulsion है, rocket propulsion जो है वो किस किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ पे, ठीक है। तो होता क्या है मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ में, तो हम यहाँ पर एक पॉइंट लिख सकते हैं। देखो रॉकेट के अंदर एक्चुअली होता क्या है, रॉकेट के अंदर जो गैसेस होती है वो गैसेस क्या होती है, बर्न होती है, ठीक है। तो वो बर्न गैसेस जो होती है, हॉट गैसेस होती है, वो एग्जॉस्ट होती है, ठीक है। तो वो गैसेस जब एग्जॉस्ट होती हैं, तो गैसेस जब एग्जॉस्ट होती है तो लार्ज मोमेंटम अप्लाई होता है, ठीक है। लार्ज मोमेंटम से एग्जॉस्ट गैसेस आती हैं बाहर, आउटवर्ड्स आती हैं, और उतने ही इक्वल अमाउंट में, ठीक है, लार्ज मोमेंटम वो एक्सर्ट करती है किसके ऊपर, रॉकेट के ऊपर, और वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में क्या करता है, मोशन करता है, ठीक है। इसे हम लिखना चाहे, हम ये कह सकते हैं कि आ, हम ये कह सकते हैं द, द, द एग्जॉस्ट, अच्छा एग्जॉस्ट गैसेस कौन सी है, एग्जॉस्ट गैसेस वो है जो उसके अंदर बर्न हुई है, ठीक है। रॉकेट के अंदर जो गैसेस बर्न होती हैं वही एग्जॉस्ट होंगी, ठीक है। तो the exhaust gases ठीक है, comes out from rocket.
Sir हमें वर्क एनर्जी थ्योरम भी बाकी है राइट?
Work energy theorem बेटा, वर्क एनर्जी अलग चैप्टर है, वर्क एनर्जी एंड पावर वो अलग चैप्टर है, फोर्स में नहीं है। मैं एक बार और चेक कर लूँगा आपका वाला जो सिलेबस है, बट वर्क एनर्जी जो है एक सेपरेट चैप्टर होता है उसमें पूरा, है ना। मैं एक बार आप, आपका सिलेबस चेक कर लूँगा।
हाँ सर मैंने टेक्स्ट बुक में चेक किया तो उसमें वर्क एनर्जी थ्योरम है।
इसी चैप्टर में दे रखा है क्या, फोर्स वाले चैप्टर में?
हम्म हम्म।
ठीक है, मैं देख लूँगा, इजी है, काफी इजी है, करा देंगे उसको। बट उसके लिए पहले आपको वर्क और एनर्जी भी पढ़ाना पड़ेगा ना, है ना। ठीक है, तो
हाँ सर फिर वो four fundamental forces of nerd.
हाँ हाँ वो सब मैं एक बार आपका सिलेबस गो थ्रू कर लूँगा मैं। ठीक है, फिनिश करते हैं पहले। तो हम यहाँ कह सकते हैं the exhaust gases comes out, comes out from rocket with, with large momentum, with large momentum, ठीक है, with large momentum exerts, exerts equal, equal and, and equal and in forward direction, ठीक है, exerts equal and in forward direction momentum, momentum, ठीक है, and this is, this is a principle of, this is a principle of, this is a principle of rocket, rocket propulsion. समझ में आई बात? आप जब rocket propulsion स्टडी करोगे तो आपको सबसे पहले तो यही बताना पड़ेगा ना भाई कि भाई रॉकेट, rocket propulsion किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है, तो आप बताओगे मोमेंटम कंजर्वेशन पे बेस्ड है। फिर मोमेंटम कंजर्वेशन में भी किस तरह से होता है rocket propulsion, तो आप क्या कहोगे, the exhaust gases comes out from rocket with large momentum exerts equal and in, equal and in forward momentum, यानी एग्जॉस्ट गैसेस तो डाउनवर्ड आएगी, ठीक है, और मोमेंटम कैसे अपवर्ड, यानी इक्वल मोमेंटम और अपोजिट डायरेक्शन में कैसे अपवर्ड अप्लाई होगा, इन अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। तो ये बात हो गई प्रिंसिपल की। प्रिंसिपल के बाद क्या होगा, इसमें अब उनको ती, आ, एक डेरिवेशन है, उस डेरिवेशन में तीन पार्ट है हमें जो सॉल्व करना है। एक तो है कि भाई टी टाइम के बाद कितनी वेलोसिटी एक्वायर कर लेगा रॉकेट, ठीक है। हम एक, आ, एक फर्स्ट जो डेरिवेशन है वो ये है कि Velocity, Velocity acquired by a rocket by a rocket after after time after time t, या हम कह सकते हैं एट एनी इंस्टेंट, ठीक है, एट एनी इंस्टेंट। तो किसी इंस्टेंट पर जैसे रॉकेट की वेलोसिटी कितनी होगी, फर्स्ट डेरिवेशन तो हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसी डेरिवेशन को सॉल्व करते हैं जो कि इम्पोर्टेंट भी है आपके, है ना। इसको सॉल्व करते हैं, ध्यान से देखना स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। So velocity acquired by a rocket after time t. तो देखो इसमें क्या करते हैं हम, आ, कुछ पोजीशंस, आ, कुछ फिगर्स में ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे फर्स्ट फिगर है, ये फर्स्ट फिगर है, फिगर वन, ये फिगर हम ले लेते हैं एट टाइम, जब टाइम क्या है t is equal to zero second है, ठीक है। तो ये फर्स्ट डायग्राम है। अब इस डायग्राम में जो टाइम है at t is equal to zero second, ठीक है, t is equal to zero second. तो t is equal to zero second पर जो मास था रॉकेट का, अच्छा ये रॉकेट का मास प्लस फ्यूल का मास है, रॉकेट प्लस फ्यूल, इसके अंदर मान लो इतना फ्यूल है, ये फ्यूल हो गया। तो रॉकेट प्लस फ्यूल का जो टोटल मास है वो किससे रिप्रेजेंट कर दिया मैंने, एम नॉट से रिप्रेजेंट कर दिया। और जब t is equal to zero है, t is equal to zero second पर जो रॉकेट की वेलोसिटी है वो कितनी है, we not. आए समझ में? तो t is equal to zero second time लिया हमने, फिगर ए, फर्स्ट फिगर है अपना फिगर ए। तो फिगर ए में हमने क्या बताया कि टाइम कितना है, t is equal to zero second है। तो टाइम जब t is equal to zero second है तो mass of the rocket plus fuel कितना है, एम नॉट है, और वेलोसिटी ऑफ रॉकेट कितना है, we not है, ठीक है। अब हम एक सेकंड डायग्राम में ड्रॉ करता हूँ यहाँ पर सेकंड फिगर इसका, देखो आप, ठीक है। अब ये ले रहे हैं अपन at, at t is equal to t second, time कितना लिया अपन ने, t is equal to t second लिया। अब t is equal to t second पे मान लो कि t is equal to t second पे जो मास है इसका रॉकेट का, मास ऑफ अ रॉकेट हमने कितना ले रखा है, m, ठीक है। मास ऑफ अ रॉकेट कितना है, m है, और इसकी वेलोसिटी कितनी है, v, कितनी वेलोसिटी ली, v, ठीक है। ये हमारे पास हो गया फिगर बी, ये फिगर बी ड्रॉ करा। आया समझ में यहाँ तक क्लियर है? T is equal to zero second पर मास ऑफ अ रॉकेट कितना है, m naught plus, uh, mass of the rocket plus fuel है, और वेलोसिटी ऑफ रॉकेट कितनी है, v naught. T is equal to t second पर मास ऑफ द रॉकेट कितना है, m है, और वेलोसिटी ऑफ रॉकेट कितना है, v है, है ना। आगे अब एक, uh, हम इस तरह से लेते हैं कि भाई t plus d t time ले लेते हैं, ठीक है। अब जो फर्स्ट वाला फिगर है वो तो लास्ट में जो अपन लिमिट लगाएँगे तब यूज आएगा। अभी आप स-, आ, फिगर बी और फिगर सी देखो आप खाली, ठीक है, फिगर बी और फिगर सी देखो आप, इसमें देखो ये हम ले रहे हैं कि एट, अब टाइम में ले रहा हूँ टी प्लस डी टी, कितना टाइम ले रहा हूं मैं, टी प्लस डी टी सेकेंड। अब टी प्लस डी टी सेकेंड में होगा क्या, देखो टी प्लस डी टी सेकेंड में क्या होगा, जैसे यहाँ टाइम कितना था, टी सेकेंड था, तो टी प्लस डी टी सेकेंड में इसका मास कुछ रिड्यूस हो जाएगा, हो जाएगा नहीं हो जाएगा मास कुछ रिड्यूस, ये बर्न होएगी ना गैसेस, तो बर्न होगी गैसेस तो मास रिड्यूस हो जाएगा, माइनस मान लो कि डीएम मास जो है वो रिड्यूस हो गया, तो बचा हुआ कितना बचा मास आपका, एम माइनस डीएम। पहले एम था उसमें से डीएम रिड्यूस हो गया, तो रिमेनिंग मास कितना बचा, एम माइनस डीएम बचा। तो मास जो रिड्यूस होगा, मास जब रिड्यूस होगा तो Velocity जो होगी वो आपकी इंक्रीज होगी, ठीक है। तो मान लो Velocity कितनी इंक्रीज हो गई, डीवी इंक्रीज हो गई, तो पहले Velocity कितनी थी वी, और अब कितनी हो गई वी प्लस डीवी। आया समझ में? ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रहा है?
सर वो
हम्म बोलो।
वो एम एम नॉट एम और M equals to M minus D M.
figure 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 A को अभी साइड में कर दो, फिगर ए पे मत जाओ आप, खाली फिगर बी देखो। फिगर बी में अपन ने कोई टाइम लिया टी, टी टाइम पर इसका मास एम था और Velocity v थी।
ठीक है।
फिर क्या हुआ, कुछ टाइम इंटरवल ले लिया अपने, स्मॉल टाइम इंटरवल dt, तो dt टाइम इंटरवल मान लो इसमें जो डीएम मास जो फ्यूल था वो बर्न हो गया, है ना, डीएम मास फ्यूल बर्न हो गया तो वो कम हो जाएगा ना, मास कम हो जाएगा, एम माइनस डीएम हो जाएगा, और मास कम होगा तो Velocity क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी, तो Velocity इंक्रीज होकर कितनी हो गई, वी प्लस डीवी हो गई। ये आया समझ में नहीं आया? खाली फिगर बी और फिगर सी देखो अभी आप, फिगर बी और फिगर सी पे कॉन्सेंट्रेट करो। आ रही है बात समझ में नहीं आ रही? ठीक है, क्लियर है, बोलो यस नो। ठीक है, आ,
सर आपका स्क्रीन स्टक हो गया था।
अच्छा अभी देखो, अभी क्लियर है, अभी आ रहा है समझ में आपको? ठीक है, अब ये देखो गैसेस जो एग्जॉस्ट हो रही है वो एक कांस्टेंट Velocity से एग्जॉस्ट हो रही है, उसको मैं ले लेता हूँ वीजी। ठीक है, अभी मैं सारे नोटेशन लिस्ट भी कर दूंगा आपको। वीजी क्या है, Velocity ऑफ गैसेस है, जिससे एग्जॉस्ट गैसेस निकल रही है वो Velocity कितनी है, वीजी है। तो यहाँ पर भी Velocity ऑफ गैसेस कितने ले लूंगा मैं, वीजी ले लूंगा, ये वीजी लिख दिया। आया यहाँ तक समझ में? ठीक है, बोलो।
हाँ सर वो एट टी टी वाला थर्ड फिगर का टाइम वाला आप आप समझाओगे?
हम्म देखो आप बस है ना ये ले सेकंड वाला फिगर लो और थर्ड वाला लो। सेकंड वाले में टाइम टी सेकंड था, टी सेकंड पे मास एम था, Velocity v थी, मास कम होगा तो Velocity इंक्रीज होगी।
हाँ। हाँ।
तो देखो T D T plus D T लिया ना आपने, तो डी टी जो टाइम इंटरवल है, जो डी टी टाइम इंटरवल है, डी टी टाइम इंटरवल मान लो डीएम डीएम अमाउंट की जो गैस है वो बर्न हो गई, तो डीएम अमाउंट की गैस बर्न हो गई तो रिमेनिंग मास कितना बचा आपका, एम माइनस डीएम ही तो बचेगा ना भाई।
हम्म। हाँ।
टोटल एम था, डीएम बर्न हो गया उसमें से तो कितना बचा, एम माइनस डीएम बचा, ठीक है कि नहीं है।
हाँ।
और Velocity इंक्रीज हो जाएगी, तो Velocity हम मान रहे हैं कि भाई Velocity कितने से इंक्रीज हो गई, डीवी से इंक्रीज हो गई, तो टोटल Velocity कितनी हो गई, वी प्लस डीवी हो गई। आया समझ में?
हाँ।
ठीक है, अब इन्हीं को मैं लिस्ट कर देता हूँ, इनको जो भी मैंने आपको यहाँ पे पॉइंट समझाए हैं डायग्राम में। ठीक है, तो देखो हम ये लेते हैं let Let m naught, m naught is equal to mass of a rocket, ये रॉकेट प्लस फ्यूल है, ध्यान रखना, mass of a rocket at t is equal to, t is equal to zero second, ठीक है। फिर हमने कर लिया v naught, v naught क्या है, velocity, velocity of a rocket, velocity of a rocket at t is equal to zero second, ठीक है, ये बात हो गई। फिर हमने लिया स्मॉल एम, स्मॉल एम क्या है, small m is mass of a rocket, mass of a rocket at t is equal to t second, ठीक है। फिर हमने लिया v, v क्या है, velocity, velocity of a rocket, velocity of a rocket at t is equal to t second, ये आया समझ में यहाँ तक। फिर हमने लिया m माइनस डी एम, ठीक है, क्या लिया हमने, m minus D M, m minus D M क्या हो गया, mass of a rocket, mass of a rocket at t plus D T second, है ना। फिर हमने करा v plus dv, v plus dv क्या हो जाएगा, velocity, velocity of a rocket, velocity of a rocket at t plus dt second। यहाँ तक भी क्लियर हो गया आपको, है ना। अब बहुत इंपॉर्टेंट है कि vg क्या है, vg, vg क्या है, velocity of, velocity of exhaust, exhaust gases, burnt out gases भी कह सकते हो आप, ठीक है। Velocity of exhaust gases with respect to, with respect to earth. आई बात समझ में, यहाँ तक आई बात समझ में, क्लियर है?
सर, सर वो हाँ, बट टी प्लस डी टी वाला वो वो आप वापस समझाओगे?
ये सारे नोटेशन समझ में आ रहे हैं? हाँ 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 बोलो, हाँ बोलो। देखो बेटा ये जो डेरिवेशन है ना, मैं एक मिनट, एक सेकंड देना मुझे। हम अप्लाई करते हैं मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ, ठीक है। यहाँ लगाते हैं हम from, from momentum, from momentum conservation, from momentum conservation law, ठीक है। अब मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ हमें लगाना है ये सेकंड वाले और थर्ड वाले में, ठीक है, टी टाइम पे और टी प्लस डी टी टाइम पे। तो मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ क्या कहता है, मोमेंटम कंजर्वेशन लॉ ये कहता है कि भाई total momentum remains conserve in the absence of external force, ठीक है।
टोटल मोमेंटम का मतलब क्या था? इनिशियल मोमेंटम और फाइनल मोमेंटम हमें बराबर करना है। इनिशियल मोमेंटम मतलब जब time t equal to t second है और फाइनल मोमेंटम मतलब जब टाइम कितना हो गया? T plus d t second हो गया। तो जब time t equal to t second है टोटल मोमेंटम देखा जाए तो टोटल मोमेंटम किस किस का आएगा? टोटल मोमेंटम एक तो रॉकेट टोटल मोमेंटम में कौन कौन होंगे? एक तो ये रॉकेट होगा क्योंकि रॉकेट के पास वेलोसिटी जिसके पास वेलोसिटी जिसके पास वेलोसिटी है उसके पास मोमेंटम आएगा, ठीक है?
हाँ सर वेलोसिटी
और मोमेंटम और वेलोसिटी दोनों वेक्टर क्वांटिटी है अपवर्ड अपन पॉजिटिव लेते हैं डाउनवर्ड नेगेटिव लेते हैं, ये ध्यान रखना अच्छे से। तो अगर रॉकेट की बात करूँ तो रॉकेट के लिए मोमेंटम कितना? पहले अभी तो t equal to t second पे कॉन्सेंट्रेट करो। T equal to t second पे दो ऐसी क्वांटिटीज है जिनके पास वेलोसिटी है, एक तो एक खुद रॉकेट और दूसरी एग्जॉस्ट गैस। तो रॉकेट के पास कितनी, रॉकेट की अगर मैं मोमेंटम की बात करूँ तो रॉकेट तो अपवर्ड जा रहा है, वेलोसिटी पॉजिटिव है तो इसका मोमेंटम पॉजिटिव आएगा। तो मुझे बताओ रॉकेट का मोमेंटम कितना होगा, बोलो। रॉकेट का मोमेंटम कितना होगा?
वी
एमवी होगा, वेरी गुड। तो रॉकेट का मोमेंटम हमने यहाँ लिख दिया एमवी, वेरी गुड, ठीक है। Plus t is equal to t second पे और किसी का भी मोमेंटम आ रहा है क्या? T is equal to t second पे इसका आएगा क्या? इसका आएगा क्या एग्जॉस्ट गैसेस का या बर्न्ट आउट गैसेस का? हम्म बोलो जल्दी, यस नो। हम्म
सर हाँ एम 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 वी जी
बोलो। माइनस वीजी आ जाएगा, पर क्या आपके पास बर्न्ट आउट गैसेस का मास है क्या? बर्न्ट आउट गैसेस का मास यहाँ पर यहाँ पर बर्न्ट आउट गैसेस का मास कितना है? जीरो। तो यहाँ पर आपका कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। ये हो गया total momentum at time t equal to t second. अब बात करें time t plus d t second. T plus d t second पर जो रॉकेट है उसका मास है m माइनस डी एम और उसकी वेलोसिटी है v प्लस डी वी. तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा m माइनस डी एम, ठीक है, और वेलोसिटी हो जाएगी v प्लस डी वी. ये हो गई बात। प्लस जो रॉकेट है, रॉकेट का जो एग्जॉस्ट गैस है, एग्जॉस्ट गैस वही डाउनवर्ड है, तो ये तो माइनस वीजी आ जाएगा, तो ये माइनस वीजी कर दिया अपन ने, और इनटू कर देंगे आप यहाँ पे किससे इनटू करोगे? मास से। तो मुझे बताओ इस केस में जो एग्जॉस्ट गैस का मास है वो जीरो है या कुछ है, कुछ वैल्यूज की? हम्म क्या होगा? डीएम होगा ना, जितना यहाँ से बर्न हो गया उतना बाहर निकल गया। कितना बर्न हो गया? डीएम बर्न हो गया, तो डीएम ही एग्जॉस्ट हो गया होगा नीचे, ठीक है। तो बर्न गे, हाँ, तो बर्न गैसेस या एग्जॉस्ट गैस का मास कितना आ जाएगा यहाँ पर?
हाँ।
डीएम आ जाएगा। ये आया नहीं आया आपको ये अप्लाई करना, ये बताओ आया किस तरह से बनाई है इक्वेशन? ठीक,
सर मुझे वो minus V G into zero वो नहीं समझा।
माइनस वीजी इंटू जीरो ऐसा है ना बेटा, ये अपनी इनिशियल कंडीशन है, तो इनिशियल कंडीशन में तो मास आपका पूरा का पूरा एम ही है ना, अभी तो पूरा मास एम है, तो कुछ निकला ही नहीं है अभी बाहर यहाँ पे।
हाँ।
भाई अपन तो T equal to T second से देखना चालू कर रहे हैं, तो उस समय कोई एग्जॉस्ट नहीं निकला, अपना रेफरेंस ही यही है।
हम्म।
पर जैसे एम माइनस डी एम हुआ, यानी एम में से डीएम निकल गया, तो डीएम कौन निकला? जो बर्नआउट होकर बाहर निकला, तो डीएम ले लिया अपन ने। अब आ गया समझ में?
ठीक है, तो यहाँ पर जो मास है वो एग्जॉस्ट गैसेस का क्या है, जीरो है।
Okay.
ठीक है, अब चलो अगर ये आ गया, अब आगे कोई दिक्कत नहीं है, ये अपने पास थोड़ा सा सही कर लेते हैं इसको, रीअरेंज एम वी आ जाएगा, फिर एम माइनस डी एम को मल्टीप्लाई कर लो आप इससे, तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा ये एम वी बना, ठीक है, एम वी के बाद प्लस ये हो जाएगा एम डी वी, ठीक है, ये एम डी वी हो गया, फिर माइनस वी डी एम हो जाएगा, माइनस वी डी एम कर दिया अपन ने, और प्लस माइनस माइनस, और ये आ जाएगा डी एम डी वी हो जाएगा, ठीक है, देन माइनस ये आ जाएगा आपके पास वी जी और ये डी एम आ जाएगा। आया समझ में? इस एम वी से तो ये एम वी कैंसिल हो रहा है, ठीक है, कैंसिल हो गया, और ये डी एम इंटू डी वी जो है ये क्या है, स्मॉल क्वांटिटी है, ठीक है, इस स्मॉल क्वांटिटी को अपन क्या कर देते हैं, नेग्लेक्ट कर देते हैं, तो इसको आप नेग्लेक्ट कर दो, ठीक है, तो नेग्लेक्ट कर दिया तो आपका इक्वेशन कुछ इस तरह से आ जाएगी, जीरो इज इक्वल टू ये बनेगा आपके पास M D V, M D V minus V D M minus V D M, ठीक है, M D V minus V D M and minus V G D M, ये इक्वेशन आपके पास बन जाएगी। इसको थोड़ा
सर सर आप अ, आप वो फर्स्ट लाइन वापस एक्सप्लेन करोगे?
ये फर्स्ट वाली, ये फर्स्ट ये
हाँ हाँ।
ठीक है, अभी अपने पास ये इक्वेशन आ गई, ठीक है, इस इक्वेशन से हम ये लिख, इस इक्वेशन में और सॉल्व करते, देखो हम ये कर सकते हैं कि M D V, M D V is equal to हम ये कर सकते हैं कि वी डी एम, ठीक है, प्लस वी जी डी एम हो सकता है क्या?
सर हमने डीएमडीवी को निग्लेक्ट क्यों किया है?
हाँ, स्मॉल क्वांटिटीज है ना, दोनों स्मॉल क्वांटिटीज है, both are small quantities, and when two small quantities are multiplied it will give more sm-, uh, more small quantity, और छोटी small quantity मिलेगी अपन को, इसलिए उसको नेग्लेक्ट कर दिया, ठीक है, है ना।
ओके।
तो अभी यहाँ से हम ऐसा करते हैं, डीएम को कॉमन ले लेते हैं, डीएम को कॉमन लेंगे तो ये बचेगा अपने पास v प्लस वीजी, ठीक है, और यहाँ आपके पास आ गया एमडीवी, ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन आ गई, इसको फर्स्ट इक्वेशन कर देते हैं। यहाँ तक आई बात समझ में?
हाँ सर समझा।
ठीक है, अब एक और इसमें इंपॉर्टेंट लाइन आने वाली है, इंपॉर्टेंट पॉइंट आने वाला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये आने वाला है, मैं लेता हूँ let u is equal to, u is equal to मैं ले रहा हूँ relative, relative velocity, relative velocity of, relative velocity of burnt gases, burnt gases या एग्जॉस्ट गैसेस एक ही बात है, ठीक है। Relative velocity of burnt gases with respect to, with respect to rocket, with respect to rocket. तो कैसे लिखेंगे भाई इसको? U is equal to, मैंने बताया था रिलेटिव Velocity कैसे लिखते हैं। अब ये कह रहे हैं relative velocity, relative velocity of burnt gases with respect to rocket. जैसे अपन देखो, मैं आपको थोड़ा सा याद दिलाने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे, जैसे हम यहाँ पर हम लिखना चाहते हैं कि भाई relative velocity of burnt gases with respect to rocket, तो ये क्या आ जाएगा, velocity of V A B is equal to क्या लिखते थे अपन, V A minus V B लिखते थे कि नहीं लिखते थे, याद है? Relative velocity of A with respect to B क्या लिखते हो आप? अगर मैं कहूँगा relative velocity of A with respect to B क्या करते हो आप, V A minus V B करते हो कि नहीं करते, बोलो, करते हो ना।
हाँ हाँ।
ऐसे ही यहाँ पर हम ये कह रहे हैं relative velocity of burnt gases, relative velocity of burnt gases with respect to rocket.
V B minus V R.
हाँ बोलो, very good, V B minus V R आ जाएगा। आया नहीं आया समझ में? आ रहा है समझ में? वीबी माइनस वी आर आ जाएगा।
हाँ।
अब देखो relative velocity of burnt gases with respect to rocket आपने यू बोला है, यू सिंबल दिया है ना अपन ने, यू दिया है ना, देखो यार relative velocity of burnt gases with respect to rocket क्या दिया, यू दिया है आपने, तो आपने यू लिख दिया, वेरी गुड। अच्छा बर्न्ड गैसेस जो है, बर्न्ड गैसेस की वेलोसिटी कितनी बताओ, बर्न्ड गैसेस की वेलोसिटी कितनी लोगे, वीजी है, देखो वीजी है और वीजी डाउनवर्ड है तो डाउनवर्ड में यानी माइनस आएगा, तो माइनस वीजी आ जाएगा, वेरी गुड, माइनस।
माइनस वी जी।
अब वेलोसिटी ऑफ रॉकेट देखो, वेलोसिटी ऑफ रॉकेट तो वी है और अपवर्ड डायरेक्शन में तो ये एज इट इज आ जाएगा, तो हम ये कह सकते हैं कि माइनस वीजी और माइनस वी आ जाएगा अपने पास। आया समझ में नहीं आया? क्लियर है? ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको इस डेरिवेशन के यहीं मिल गए, ठीक है।
हाँ।
तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे पुट करते हैं, यहाँ पे पुट करते हैं हम relative velocity of burnt gases with respect to rocket. तो यहाँ पर क्या जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा velocity of, velocity of burnt gas with respect to earth minus velocity of rocket with respect to earth, ठीक है। तो हम अब ये सॉल्व मैंने यहाँ पर कराई दिया, मैं डायरेक्ट कर देता हूँ, माइनस ये हो जाएगा माइनस वीजी माइनस वी, या हम ये कह सकते हैं माइनस कॉमन ले लें अपन, तो ये वीजी प्लस वी आ जाएगा। आया समझ में यहाँ तक? U is equal to इतना आ जाएगा। क्लियर है ये पॉइंट, है ना?
हाँ सर।
ठीक है, अभी क्या करते हैं, हम्म
सर वो माइनस वी,
बोलो,
माइनस वी किधर से मिला हमें?
माइनस वी कौन सा वाला, ये था ना, सॉल्व, सॉल्व करा ना मैंने अभी आपको, है ना, माइनस तो बीच में आ रहा है ना फॉर्मूले में, यहाँ पे आ रहा है ना माइनस आप,
वी जी। हाँ मतलब वी कौन सा है?
ये वी रॉकेट की वेलोसिटी है ना वी अपवर्ड, ठीक है।
अच्छा ओके, हाँ हाँ समझा।
थोड़ा टाइम लगेगा आपको, रिवाइज करना पड़ेगा एक बार खुद से भी डेरिवेशन, है ना। चलो यहाँ तक आ गया अपन, यह आया समझ में। अब इक्वेशन वन में वैल्यू रख दो आप किसकी, v प्लस वी जी की, v प्लस वी जी की रख दो इक्वेशन वन में वैल्यू, ठीक है। तो हम यहाँ करते हैं कि from, from equation one, equation one ले लेते हैं अपन। तो इक्वेशन वन हमारे पास क्या है, इक्वेशन वन है हमारे पास M D V is equal to, M D V is equal to minus U D M. बोलो समझ में आया? M D V is equal to minus U D M हो जाएगा नहीं हो जाएगा? V प्लस वी जी की वैल्यू माइनस यू रख सकता हूँ ना मैं यहाँ से, ठीक है, आ रहा है ना, ठीक है।
हाँ।
अभी हम इसको थोड़ा सा और अरेंज कर लेते हैं, हम इसको कर देते हैं कि भाई डी वी D V is equal to मैं कर देता हूँ D V is equal to minus के यू, ठीक है, और ये कर देता हूँ D M divide by M कर देता हूँ, ठीक है। D V is equal to कितना जाएगा, D V is equal to आ गया आपके पास माइनस के यू और डी एम बाय एम आ गया। ये इक्वेशन अपने पास बन गई। तो इस इक्वेशन को एक नंबर कर देते हैं हम, ठीक है। अच्छा, यहाँ तक समझ में आ गया ना आपको? अब देखो हम लिमिट अप्लाई करते हैं या इस तरह से करते हैं कि भाई इंटीग्रेट बोथ साइड्स। हम क्या करते हैं, integrate, integrate both sides, both sides को इंटीग्रेट करो। इसे इंटीग्रेट करा आपने, डीवी कर दिया इसको, इसको माइनस यू कर देते हैं अपन और इंटीग्रेट कर देते हैं डीएम डिवाइड बाय एम कर देते हैं, ठीक है। अब देखो जब वेलोसिटी क्या है, वी नॉट है, तो मास कितना है, एम नॉट है, ठीक है। जब वेलोसिटी v हो गई तो मास कितना हो गया, एम हो गया। ये आया नहीं आया समझ में? ठीक है, यहाँ तक क्लियर है, है ना? बोलो यस नो। ये देखो, ठीक है, इन दोनों से लिमिट लगानी है आपको, ए और बी से, तो लिमिट अप्लाई कर दिया आपने।
हाँ हाँ।
अब वन डॉट डीवी का इंटीग्रेशन क्या होता है, वी होता है, ठीक है, और लिमिट क्या है आपकी, वी नॉट से लेके वी तक की लिमिट है, ये लगा दिया आपने। फिर ये माइनस यू हो जाएगा और वन अपॉन एम यानी वन अपॉन एक्स का क्या होता है, लॉग एक्स होता है, तो ये लॉग ई एम हो जाएगा आपका, और लिमिट कितनी आ जाएगी, एम नॉट से एम आ जाएगी। आया समझ में यहाँ तक, इंटीग्रेशन समझ में आया? वन अपॉन एक्स का जो होता है लॉग एक्स होता है, ठीक है, इंटीग्रेशन। अब लिमिट लगाओ, upper limit minus lower limit, तो v माइनस वी नॉट आ जाएगा, ठीक है। ये माइनस यू है अपने पास, यहाँ पर अपर लिमिट माइनस लोअर लगा तो log E M and minus log E M naught आ जाएगा। आया? ये माइनस को अंदर ले लो आप, माइनस अंदर ले लोगे तो यू आ जाएगा, और यू आ गया तो यहाँ पर आ जाएगा log E base M naught minus log E base M, ठीक है, इस तरह से बन जाएगा। आगे सॉल्व करो। हमने आपको क्या बोला था कि हमें वेलोसिटी निकालनी है एट एनी इंस्टेंट, मतलब कि v फाइंड आउट करना है हमें, v कितना होगा। तो v कैसे फाइंड आउट होगा, देखो v माइनस यानी एक्सप्रेशन हमें मिल जाएगा v minus v zero is equal to u। अब ये log m minus log n क्या आता है, log e base m zero divide by m, ठीक है। और यहाँ से v जब हम फाइंड आउट करेंगे तो v is equal to आ जाएगा v naught plus u log e base m naught divide by m, ठीक है। तो ये हमें एक्सप्रेशन मिल जाएगा velocity of a rocket at any instant. ये पहला डेरिवेशन हमें, फर्स्ट डेरिवेशन हमें मिल गया, ठीक है। फर्स्ट डेरिवेशन, फर्स्ट पार्ट हमारा सॉल्व हो गया। तो ये इक्वेशन नंबर हमारे पास आ गई टू, इक्वेशन नंबर टू तो इसको कर दो, और ये हो गई इक्वेशन नंबर थ्री। आया समझ में? तो ये है velocity of a rocket at any instant. क्या है velocity of a rocket any at any instant. मान लो रॉकेट जो है वो रेस्ट से चलना चालू करता है। इसी में अगर हम एक पॉइंट बना ले कि हम ये कहें कि if If v naught is equal to zero. V naught is equal to zero का मतलब है कि रॉकेट की जो इनिशियल वेलोसिटी वो क्या है, जीरो है। तो रॉकेट की अगर इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो आपके पास वेलोसिटी कितनी आ जाएगी रॉकेट की, तो रॉकेट की velocity at any instant is equal to कितना आ जाएगा, u log e base m zero divide by m. आ रहा है समझ में? ठीक है, क्लियर है यहाँ तक बात? हाँ बोलो, आ रहा है एक्सप्रेशन समझ में?
हाँ।
ठीक है, तो ये तो हमने क्या लिखा, हमने क्या फाइंड आउट करा है, यहाँ फाइंड आउट करा है कि velocity of a rocket at any instant. अब हम ये पता करते हैं कि भाई जो रॉकेट है, है ना, रॉकेट की burnt out speed क्या है, है ना, इसी से रिलेटेड है टॉपिक है, burnt out speed of a rocket, burnt out speed of a rocket. ठीक है, burnt out speed या मैग्नीट्यूड की बात करोगे तो स्पीड, नहीं तो वेलोसिटी भी लिख सकते हो आप। ठीक है, तो burnt out speed of a rocket, तो burnt out speed of a rocket क्या होती है पहले तो ये पता होना चाहिए। सो हम ये क्या चीज, ये क्या होता है, it is a, it is a speed of a rocket when, when all fuel, all fuel is burnt out, यानी जब पूरा का पूरा जो फ्यूल है वो क्या हो गया, बर्न हो गया, पूरा पूरा जब फ्यूल बर्न हो गया तब रॉकेट की जो स्पीड होगी वो उसकी क्या कहलाती है, burnt out speed कहलाती है। तो देखो मान ले, मान लो पूरा फ्यूल बर्न हो गया, तो फ्यूल बर्न होने के बाद जो मास बचा रॉकेट का उसको हम बोल देते हैं कि residual, residual mass, residual mass of a rocket. क्या है ये, residual mass of a rocket है। तो ये जो इक्वेशन है आपके पास, इक्वेशन नंबर थ्री ले सकते हो आप, या इनिशियल वेलोसिटी अगर आप जीरो ले रहे हैं तो इक्वेशन नंबर फोर ले लेते हैं हम। ठीक है, तो यहाँ पर हम कहते हैं कि भाई from equation number four, equation number four लेते हैं, फ्रॉम, फ्रॉम इक्वेशन फोर। तो इक्वेशन फोर से अगर हम burnt out speed की बात करें, ठीक है, तो ये हो जाएगा u log ई बेस, ठीक है, ये कितना जाएगा एम नॉट डिवाइड बाय आ जाएगा एम आर, ये हमारे पास आ जाएगी फिफ्थ इक्वेशन। ठीक है, समझ में आया? एम की जगह आपको कर देना है एम आर रख देना है। एम आर क्या होता है इसमें, residual mass of a rocket होता है। आया समझ में burnt out speed of a rocket क्या है, क्लियर है? ठीक है, तो पहले तो हमने क्या लिखा, फाइंड आउट करा instantaneous velocity of a rocket, यानी velocity of a rocket in instant, फिर burnt out speed of a rocket निकाला, और लास्ट वाला जो है इसका वो है थ्रस्ट। क्या है लास्ट जो डेरिवेशन है, इसी डेरिवेशन का पार्ट है ये, thrust थ्रस्ट देख लेते हैं क्या है। थ्रस्ट क्या होता है, जैसे ही हॉट गैसेस एग्जॉस्ट होती है तो अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लगता है रॉकेट पर, रॉकेट पर जो अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगता है उसको बोलते हैं थ्रस्ट। समझ में आया? Thrust, what is the thrust? It is a, it is a force, large force act करता है। It is a force.
Sir ये हमेशा अपवर्ड ही होता है, मतलब
Obviously rocket तो अपवर्ड लॉन्च करेंगे ना अपने से जाके, फिर आगे ऑर्बिट में चला जाता है, ठीक है।
हाँ। ओ,
तो इट इज अ लार्ज फोर्स कह सकते हो, और it is a force acting on a, it is a upward force लिख देते हैं अपन, it is a upward force acting on a rocket, ठीक है। तो इसके लिए हम ये लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। क्या सी इक्वेशन लेते हैं? Equation number two, from equation two. और इक्वेशन टू का आप ध्यान से देखें, इक्वेशन टू आपके पास क्या है, dv, ठीक है, dv इज इक्वल टू, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ m dv is equal to minus u d m, ठीक है। इसको हम इस तरह से कर देते हैं कि m dv minus u d m, ठीक है। फिर क्या करते हैं, दोनों तरफ dt से डिवाइड कर देते हैं, तो dv डिवाइड बाय dt कर दो, ठीक है, ये माइनस यू आ जाएगा और dm डिवाइड बाय dt हो जाएगा। आया समझ में? अच्छा ये बताओ m into dv by dt क्या होता है? फोर्स है तो है कि नहीं है? dv बाई dt क्या हो गया, एक्सेलरेशन हो गया, और मास इंटू एक्सेलरेशन क्या होता है, फोर्स होता है, ठीक है। तो ये फोर्स आ जाएगा F, ठीक है, F इज इक्वल टू आपका आ जाएगा minus U and D M divide by D T, ये आ गई थ्रस्ट आप, ठीक है। और ये हमारे पास आ गया सिक्स्थ फॉर्मूला। आया समझ में? क्लियर है? तो इस तरह से पूरा डेरिवेशन है हमारा rocket propulsion का, है ना।
हाँ सर।